আপুনি কি কৈ আছে? আপুনি কি কৈ আছে? আৰে মই পক্ষ ল'ম না, আপুনি কি কৰিব? চাহাবে ক'লে আৰু দেৱব্ৰত শইকীয়াই ক'লে যে লোৱাৰ আছামৰ পৰা মানুহ আপাৰ আছামত যাবই।
दोस्तों, ये हैं असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा, जिनका संसद में दिया गया एक बयान इन दिनों खूब वायरल हो रहा है। हम जानते हैं कि हेमंत बिस्वा ने जो कुछ भी अपने भाषण में कहा उसका आपको आ भी समझ में नहीं आया होगा, लेकिन हम है ना, एक लाइन में समझे तो हेमंत बिस्वा शर्मा का कहना है कि निचले असम के लोग ऊपरी असम में नहीं जाएंगे, वो ऐसा नहीं होने देंगे, वो मियां मुसलमानों को असम पर कब्जा नहीं करने देंगे। जी हाँ, मुसलमान जो देखते ही देखते पूरे असम को अपनी मुट्ठी में करने की फराक में घूम रहे हैं, लेकिन हेमंत बिस्वा का कहना है कि वो मुसलमानों को ऐसा नहीं करने देंगे। तो क्या सच में असम मुसलमानों के कब्जे में जा रहा है? ये निचला और ऊपरी असम क्या है? आखिर कैसे कुछ ही सालों में 28 से 40% तक पहुंची असम में मुसलमानों की आबादी? कहीं ये घुसपैठिए तो नहीं? क्या असम की डेमोग्राफी बदल रही है? दोस्तों, असम भारत के उत्तर पूर्व में बसा हुआ सबसे बड़ा आबादी वाला राज्य है। अठहत्तर हजार चार सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर में फैले असम में तीन करोड़ सत्ताईस लाख से भी ज्यादा आबादी रहती है। 34 से 40% के लगभग आबादी मुसलमानों की है। इस तरह यह जम्मू कश्मीर के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा मुस्लिम मेजोरिटी वाला राज्य है। अगर पॉपुलेशन के हिसाब से असम को कैटेगराइज किया जाए तो तीन भागों में बांटा जा सकता है। एक लोअर असम जो टोटली मुस्लिमों के कंट्रोल में है, यानी यहाँ मुस्लिम ही मुस्लिम है। दूसरा सेंटर और तीसरा अपर जो हिंदू बाहुल्य टाउन्स से भरा हुआ है। अब वैसे तो यह कैटेगरी कई सालों से यूं ही डिवाइडेड है और सब मिलजुल कर रह रहे थे, लेकिन अब बवाल शुरू हुआ 22 अगस्त से। दरअसल असम के नौगांव में 22 अगस्त को एक नाबालिग बच्ची ट्यूशन जा रही थी, 10वीं की स्टूडेंट थी। जैसे ही रास्ता सुनसान पड़ा, तीन लोगों ने उसे दबोच लिया और सामूहिक रूप से उसके साथ गलत काम करके सड़क किनारे छोड़ दिया। काफी देर बाद कुछ लोग वहां से गुजरे तो उन्हें बच्ची दिखी। पुलिस केस हुआ और ढिंग के लोग प्रदर्शन पर बैठ गए। आरोपियों को जब तक गिरफ्तार नहीं किया जाता वो शांत नहीं रहेंगे। अब प्रदर्शन तब तक और ज्यादा बढ़ गया जब पता चला कि मुख्य आरोपी मुस्लिम था। बस फिर क्या था, लोगों का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। पुलिस ने भी तत्परता दिखाई और तजफ्फुल इस्लाम नाम के एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। और 31 अगस्त को जब तजफ्फुल को सीन क्रिएट के लिए लोकेशन पर ले जाया गया तो वह हथकड़ियों समेत पास ही मौजूद तालाब में कूद गया और डूबने की वजह से उसकी मौत हो गई। लेकिन इस पूरे घटनाक्रम के बाद अपर असम और लोअर असम के बीच विवाद हो गया। इसी बीच विधानसभा सत्र में असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा ने कहा कि अगर जनसंख्या वृद्धि को ध्यान में रखा जाए तो अपराध दर में वृद्धि नहीं होती। तब विपक्ष ने उन पर पार्शियलिटी का आरोप लगाया। तब हेमंत बिस्वा ने कहा कि वो करेंगे पार्शियलिटी, वो असम को मुस्लिमों के कब्जे में नहीं जाने देंगे, वो मियां मुसलमानों को पूरे असम को अपनी मुट्ठी में नहीं लेने देंगे।
ऐसे में सवाल ये खड़ा होता कि क्या सच में असम में मुसलमान कब्जा कर रहे हैं, तो इसको हम इस आंकड़े से समझते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। असम को दोस्तों जब आप जियोग्राफिकली देखेंगे तो ये भूटान और बांग्लादेश से इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है। भूटान तो एक शांतिप्रिय देश है, लेकिन बांग्लादेश कट्टरपंथियों का गढ़ है। वहां फिलहाल भी क्या-क्या हो रहा है ये सभी जानते हैं और ये सब आजकल से नहीं हो रहा, बल्कि 1971 यानी जब बांग्लादेश बना था तभी से चल रहा है। कभी दंगे तो कभी सांप्रदायिक विवाद बांग्लादेश में आम बात है। ऐसे में जब भी बांग्लादेश में कोई गड़बड़ होती है तो वहां के अल्पसंख्यक हिंदू तो फंसे रह जाते हैं, लेकिन कट्टरपंथी मुसलमान अवैध तरीके से भारत की सीमा में घुस जाते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार असम में मुस्लिम्स की आबादी 34% थी, जबकि 1951 का डेटा चेक करें तो यह 28% के लगभग हुआ करती थी। वहीं 2024 के हिसाब से इनकी संख्या 35 से 40% से भी ज्यादा हो गई है। निचले असम में 9 जिले तो पूरी तरह से मुस्लिम के कंट्रोल में हैं, जिनमें बारपेटा, करीमगंज, दांग-, दारंग, मोरीगांव, नौगांव, बोगाईगांव, धुबरी और हैलाकांडी और गोपापार शामिल हैं। जबकि 2011 में सिर्फ 6 जिलों में मुस्लिम बाहुल्य थे, यानी सिर्फ 10 सालों में 3 जिले मुस्लिम की मुट्ठी में आ गए। इन 9 जिलों के अलावा कामरूप, कछार और नलबाड़ी में भी मुसलमानों की आबादी 40% के लगभग है, जबकि सेंट्रल असम में भी मुस्लिम्स घुसते ही जा रहे हैं। मुस्लिम्स असम में किस स्पीड से बढ़ रहे हैं इसका अंदाजा हम 2021 के विधानसभा चुनाव से लगा सकते हैं, जब चुनाव में 30 मुसलमान विधायक बन गए, जिनमें से 16 कांग्रेस जबकि 5 एआईयूडीएफ के थे। यानी मुस्लिम्स की आबादी इतनी ज्यादा हो गई है कि उन्होंने अपने नेता विधायक विधानसभा में बिठा दिए हैं। थोड़ा और पास्ट में जाएं तो 1901 में लगभग असम में मुसलमानों की आबादी 9.50% थी, जबकि हिंदू 90.2% थे। लेकिन 1905 में बंगाल विभाजन हुआ तो पूर्वी आसाम के लोग असम के निचले इलाके में बस गए। खास बात यह थी कि इन्हें निचले इलाकों में बसाया गया क्योंकि यहाँ जमीन फर्टाइल थी। तब इस जमीन पर मुसलमानों ने खेतीबाड़ी की और भारत को जूट के प्रोडक्शन में काफी सपोर्ट किया। लेकिन ये देश के मुसलमान थे, ये कोई घुसपैठिए मुसलमान नहीं थे, ये भारत के मुसलमान थे। इसके बाद आता है 1947 का समय, यानी आज़ादी का समय। तब भी असम में भारत के मूल मुसलमानों की संख्या ही थी, लेकिन 1971 में पूरा गेम उलट-पुलट होता चला गया। 1971 जो मुस्लिम हिंदू का रेशियो 70 से 24 के लगभग था, वही 1991 में 28 से 68 के लगभग पहुंच गया। और ये सब हुआ बांग्लादेशी मुसलमानों के कारण, जो अवैध तरीके से न सिर्फ असम में घुसे बल्कि मेजोरिटी बनाकर यहाँ के मूल निवासियों को अपनी ही जमीन और घर छोड़कर जाने पर मजबूर कर दिया। निचले असम के ज्यादातर इलाकों में डेमोग्राफी बदल कर रख दी। हालांकि ये पूरी थियरी हेमंत बिस्वा के नजरिए से आई है, लेकिन रियल आंकड़े भी कुछ ऐसे एक दो नंबर ही ऊपर हैं। इसलिए अब असम में बसे हिंदू और मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा को चिंता सता रही है कि जैसे जैसे ये घुसपैठिए लोअर असम में सेंट्रल असम की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, आने वाले समय में ये अपर असम की तरफ भी रुख करेंगे। ऐसे में जो आज नौगांव यानी कि असम के निचले क्षेत्र में एक हिंदू बच्चे के साथ हुआ, वो आने वाले समय में ना जाने किस किस के साथ होगा, क्योंकि बच्ची के साथ हुई इस घिनौनी वारदात के बाद कई लोगों ने बीते दिनों हुई घटना का खुलासा किया और आप यकीन नहीं करेंगे लेकिन हैवानों ने एक पैंसठ साल की महिला तक को नहीं छोड़ा। ऐसे में खतरा बेशक बड़ा है, क्योंकि मुस्लिम्स को हम दो हमारे दो वाली स्कीम पसंद नहीं आती। इन्हें हम दो हमारे बारह पंद्रह जितने हो जाएं वो स्कीम पसंद आती है, फिर चाहे इसके लिए दो से चार पत्नियां ही क्यों ना करनी पड़े। इसलिए हेमंत बिस्वा ने सबसे पहले तो इस स्कीम पर ही काम किया। दरअसल असम में गुरुवार उनतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को असमिया सरकार ने नौ दशक पुराने कानून को हटाकर एक नया कानून बनाया है, जिसके तहत अब नाबालिग बच्चियों की शादी करना गैर कानूनी होगा, जो कि असम में लंबे समय से हो रही थी। Assam Muslim marriage and divorce registration act दो उन्नीस सौ पैंतीस बीते लंबे समय से असम में मुस्लिम समुदायों की शादी और तलाक के लिए काम कर रहा था, लेकिन बिस्वा सरकार ने अब इस कानून को बदलते हुए Assam compulsory registration of Muslim marriage and divorce bill 2024 pass कर दिया है। बिल में तीन शर्तों को मेन रखा गया है। पहला, बाल विवाह का रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, यानी चाइल्ड मैरिज नहीं होगी। रजिस्ट्रेशन के लिए भी मदरसों में बैठे काजियों को नहीं पकड़ना है, बल्कि रजिस्ट्रेशन बाकायदा सरकार करेगी। तीसरी शर्त यह है कि दोनों पक्षों की रजामंदी जरूरी है। अगर किसी एक की भी रजामंदी नहीं हुई तो मामला भारी पड़ जाएगा। इस एक्ट के साथ ही असम में मुस्लिम्स के चाइल्ड मैरिजेज रुकेंगी, साथ ही जो लव जिहाद का गेम चल रहा है उस पर भी रोक लगेगी, क्योंकि ऐसे कई धर्म लीडर हैं जो हिंदू बेटियों का बहला फुसला कर उन्हें इस्लाम कबूल करने पर मजबूर कर रहे हैं और फिर शादी नहीं निकाह पढ़वाते हैं। लेकिन अब ऐसा करना गैर कानूनी होगा। सरकार ने साफ किया है कि लव जिहाद फैलाया तो अच्छा नहीं होगा। बता दें कि असम में शादी के लिए महिला की उम्र अट्ठारह साल जबकि पुरुष की उम्र इक्कीस साल होनी चाहिए। शादी के लिए रजिस्ट्रेशन करवाने से तीस दिन पहले नोटिस देना जरूरी होगा। दोस्तों, सोचने वाली बात यह है कि क्या इससे मस-, असम में मुस्लिम्स को कंट्रोल किया जा सकेगा, क्योंकि मौजूदा समय में भी असम में तेजी से घुसपैठिए घुस रहे हैं और एक रिपोर्ट के मुताबिक आठ सौ से हज़ार बांग्लादेशी मुस्लिम हर साल असम में घुसते हैं। हालांकि आंकड़ा कम ज़्यादा भी हो सकता है और राज्य ही नहीं पूरे देश में ऐसे कई दलाल हैं जो चंद पैसों के लिए उनके फर्जी कागजात भी बनवा देते हैं और ये मस्जिद से हिंदू नाम आइडेंटिटी से देश में घूमते हैं। असम में मुस्लिम्स का ग्राफ जिस स्पीड से बढ़ रहा है उसे देखकर यह कहना गलत नहीं होगा कि दो हज़ार इकतालीस तक यहाँ मुस्लिम मेजोरिटी में होंगे और हिंदू माइनॉरिटी में। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो वो समय भी जल्द ही नजर आएगा जब असम पर मुस्लिम्स कब्जा कर लेंगे। खैर, आपको इस बारे में क्या लगता है? क्या असम मुस्लिम्स के हाथ में चला जाएगा? क्या हेमंत बिस्वा का डर सच हो जाएगा? अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर दो और वीडियो दिख रही हैं, जिसे देखने के लिए आप स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो बनी है।